Hello friends, welcome back to Edu Hub. Edu Hub online classes में आपका स्वागत है। आज का जो हमारा टॉपिक है फ्रेंड्स वो है राजस्थान कला व संस्कृति के महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों इसका पार्ट वन हमने देखा है, वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा आप लोगों को। आप लोगों ने उसमें बहुत सारे लाइक्स आए हैं दोस्तों, और आप लोगों को वो चैप्टर बहुत अच्छा लगा। इवन मेरे को लोगों ने पर्सनल मैसेज करके भी ये कहा कि सर ये जो आपने सीरीज स्टार्ट किया है इसको प्लीज़ कंटिन्यू रखें, इसमें बहुत ज़्यादा हमें हेल्प मिल रही है। ठीक है, तो इसी बेसिस पर मैंने अब ये जो पार्ट टू है इसको बनाया है फ्रेंड्स। ये आपको जो है एग्जाम के अंदर बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। क्यों करेगा मैं उसका रीज़न बताना चाहूँगा दोस्तों। पहले मैंने आपको rajasthan culture पूरा पढ़ाया था, उसका ये रिवीजन भी हो जाएगा और मैं एक ही क्वेश्चंस को उसका पूरा जो है एनालिसिस करके आपको बताता हूँ, जिससे क्या होता है कि आपको क्वेश्चन याद करने के साथ में उसका डिटेल पूरा याद हो जाएगा। ठीक है, तो ये अपने आप में ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बिना समय को गवाते हुए हम स्टार्ट करते हैं राजस्थान कला व संस्कृति से रिलेटेड इंपॉर्टेंट प्रश्न। ठीक है, पहला देखो, दजिया कृषि किसे कहते हैं? दजिया कृषि किसे कहते हैं? भील जनजाति द्वारा मैदानी भागों में की जाने वाली कृषि को दजिया कृषि कहते हैं। किस, कौन सी जनजाति? पहली बात याद रखो, भील जनजाति। भील जनजाति द्वारा मैदानों, मैदानी भागों में की जाने वाली कृषि को दजिया कृषि कहते हैं। क्लियर? तो दजिया कृषि भील जनजाति द्वारा मैदानी भागों में की जाने वाली कृषि को कहा जाता है। भीलों के किस नृत्य को, को खेल नृत्य कहते हैं? नेजा नृत्य को खेल नृत्य भी कहा जाता है। भीलों के नेजा नृत्य को भी खेल नृत्य भी कहा जाता है। बांसवाड़ा का मानगढ़ धाम किस संप्रदाय से संबंधित है? तो वो है भील संप्रदाय से। बांसवाड़ा का मानगढ़ धाम जो है भील संप्रदाय से संबंधित है फ्रेंड्स। नेक्स्ट चलो, भीलों द्वारा विवाह के अवसर पर किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? हाथी मना नृत्य। जो भील जनजाति है वो शादी या विवाह के अवसर पर हाथी मना नृत्य करती है। कौन सा? हाथी मना नृत्य। ठीक है, दक्षिण राजस्थान में भील जनजाति का कौन सा नृत्य नाटक के रूप में किया जाता है? तो जो गवरी है वो नृत्य नाटक के रूप में किया जाता है।
ठीक है फ्रेंड्स, दक्षिणी राजस्थान में भील जनजाति का जो गवरी नृत्य है वो एक नाटक के रूप में किया जाता है। वर्षा के देवता कौन है? मामा देव जी जो है वो वर्षा के देवता है। भैंस की कुर्बानी दी जाती है और काष्ठ के तोरण की पूजा की जाती है दोस्तों। ठीक है, वर्षा के देवता कौन है? मामा देव जी जो है वो वर्षा के देवता है। काष्ठ के तोरण की पूजा की जाती है और भैंस की कुर्बानी दी जाती है। क्लियर? आगे देखो, मल्लीनाथ जी का मंदिर कहाँ पे है? तो तिलवाड़ा बाड़मेर में जो है मल्लीनाथ जी का मंदिर है। यह राजस्थान का सबसे प्राचीन पशु मेला भरा जाता है। राजस्थान का सबसे प्राचीन पशु मेला मल्लीनाथ जी तिलवाड़ा बाड़मेर में। क्लियर? तो दोस्तों आपको कैसा लग रहा है? अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप प्लीज लाइक कर लीजिए मेरे सेशन को, जिससे मेरा भी मोटिवेशन लेवल बढ़े और आपको ऐसे वीडियोस मिलते रहें। ठीक है, तो हम पहला देख रहे हैं दजिया कृषि। दजिया कृषि किसे कहते हैं? भील जनजाति द्वारा मैदानी भागों में जो कृषि की जाती है उसे दजिया कृषि कहते हैं। एकदम सिंपल तरीके से, सिंपल वे में मैं आपको पढ़ाऊंगा और आई गारंटी कि आपको इस वीडियो के दौरान ही ये सारे क्वेश्चंस याद भी करवा दूंगा मैं। दूसरा देखो, भीलों के किस नृत्य को खेल नृत्य भी कहते हैं? नेजा नृत्य को खेल नृत्य भी कहते हैं। बांसवाड़ा का मानगढ़ धाम भील संप्रदाय का प्रमुख स्थान है। भीलों द्वारा विवाह के अवसर पर हाथी मना नृत्य किया जाता है। दक्षिण राजस्थान में भील जनजाति का कौन सा नृत्य नाटक के रूप में किया जाता है? तो गवरी नृत्य जो है वो एक नाटक के रूप में किया जाता है। इसमें शिव और पार्वती दोनों ही बनते हैं। ठीक है, वर्षा के देवता कौन हैं? तो मामा देव जी जो हैं वो वर्षा के देवता हैं। इनके काष्ठ के तोरण की पूजा की जाती है और भैंस की कुर्बानी दी जाती है। क्लियर? मल्लीनाथ जी का मंदिर कहाँ पे है? तो मल्लीनाथ जी का मंदिर तिलवाड़ा बाड़मेर में है और यहाँ पे राजस्थान का सबसे प्राचीन पशु मेला भरा जाता है। बाबा हरिराम जी का मंदिर झोड़रा नागौर और मेला भाद्रपद शुक्ल पंचमी को। बाबा हरिराम जी का मंदिर कहाँ पे है? झोड़रा नागौर के अंदर है और मेला भाद्रपद शुक्ल पंचमी को भरा जाता है। मेला कब? भाद्रपद शुक्ल पंचमी को। घोड़ों का तीर्थ स्थल किसे कहते हैं? आलम जी का धोरा, जिसे घोड़ों का तीर्थ स्थल कहा जाता है। मेला भाद्रपद शुक्ल द्वितीया को और माघ शुक्ल द्वितीया को भरा जाता है गुढ़ा मनाली बाड़मेर में। और ये कहाँ पे है? गुढ़ा मनाली बाड़मेर में है।
हमने क्या देखा? घोड़ों का तीर्थ स्थल, तो घोड़ों का तीर्थ स्थल है आलम जी का धोरा। आलम जी का धोरा जो है वो घोड़ों का तीर्थ स्थल है और यहाँ पे मेला वर्ष में 2 बार भरा जाता है, भाद्रपद शुक्ल द्वितीया को और माघ शुक्ल द्वितीया को भरा जाता है। गुढ़ा मनाली बाड़मेर में स्थित है फ्रेंड्स। क्लियर? आगे चलो। करौली के मीनाओं की आराध्य देवी है, तो करौली के मीनाओं की आराध्य देवी केला देवी है। केला देवी का मंदिर करौली में है। गीत लांगूर या गीत गाया जाता है। करौली के यादव वंश की यह कुल देवी है। मेला चैत्र कृष्ण अष्टमी को भरता है और ये काली सिल नदी के किनारे पे स्थित है फ्रेंड्स। तो करौली के मीनाओं की आराध्य देवी कौन? केला देवी। केला देवी का मंदिर करौली में। केला देवी की आराधना में लांगूर या गीत गाया जाता है और केला देवी करौली के यादव वंश की कुल देवी है। मेला चैत्र कृष्ण अष्टमी को भरा जाता है। काली सिल नदी के किनारे पे जो है केला देवी का मंदिर स्थित है फ्रेंड्स। क्लियर? मैं आपको पूरा डिटेल में एनालिसिस करके पढ़ाऊंगा, आपको भी पढ़ने में मजा आएगा और एक ही क्वेश्चंस में बहुत सारे क्वेश्चंस आपको याद हो जाएंगे। करणी माता का जन्म हुआ था जोधपुर के सुआप गांव में। करणी माता का जन्म हुआ था। इनके उपनाम, इनको और किन नामों से जाना जाता है? तो चूहों की देवी, चारणों की कुल देवी है और बीकानेर के राठौड़ों की आराध्य देवी है। ठीक है, दो चीजें ध्यान रखना। करणी माता का जन्म तो जोधपुर के सुआप गांव में हुआ था और इनका उपनाम, इनको चूहों वाली देवी भी कहा जाता है और राठौड़ वंश के ये आराध्य देवी है और ये चारणों की कुल देवी है फ्रेंड्स। मंदिर कहाँ पे है इनका? देशनोक बीकानेर के अंदर करणी माता का भव्य मंदिर है। किस देवी के ऊपरी हिस्से में 5 प्रतिमा है? तो शीला देवी जो है उनके ऊपरी हिस्से में 5 प्रतिमा है। सुंधा माता का मंदिर जालोर में है। सुंधा माता का मंदिर कहाँ पे है? जालोर में है दोस्तों। क्लियर? ठीक है, तो अब एक बार हम इसका रिव्यू कर लेते हैं, क्विक रिव्यू। देखो, बाबा हरिराम जी का मंदिर झोड़रा नागौर के अंदर, मेला भाद्रपद शुक्ल पंचमी को, मेला भाद्रपद शुक्ल पंचमी को भरा जाता है। घोड़ों का तीर्थ स्थल आलम जी का जो धोरा है वो घोड़ों का तीर्थ स्थल है। मेला भाद्रपद शुक्ल द्वितीया और माघ शुक्ल द्वितीया पर भरा जाता है। घोड़ों का तीर्थ स्थल आलम जी का धोरा घोड़ों का तीर्थ स्थल कहलाता है और यह गुड़ा मनाली बाड़मेर में स्थित है फ्रेंड्स।
करौली के मीनाओं की आराध्य देवी कौन है? तो करौली के मीनाओं की आराध्य देवी के, केला देवी माता, जो कि करौली में इनका मंदिर है। इनकी आराधना में लांगुरिया गीत गाया जाता है और करौली के यादव वंश की भी कुल देवी है। ये करौली के यादव वंश की कुल देवी और करौली के मीनाओं की आराध्य देवी है। मेला चैत्र कृष्ण अष्टमी को भरा जाता है। काली सील नदी के किनारे पे स्थित है मंदिर। करणी माता जो है उनका जन्म हुआ था तो जोधपुर के सुआप गांव में करणी माता का जन्म हुआ था। इनका उपनाम चूहों वाली देवी, चारणों की कुल देवी और बीकानेर के राठौड़ों की यह आराध्य देवी है। राव बीका ने इन्हीं के आशीर्वाद से जांगल प्रदेश को बसाया था। जांगल प्रदेश में राठौड़ों वंश की स्थापना की थी। किसने? राव बीका ने। क्लियर? आगे चलो। मंदिर कहाँ पे है? तो करणी माता का मंदिर देशनोक बीकानेर में है। किस देवी के ऊपरी हिस्से में पांच प्रतिमा है? तो वो देवी है शीला देवी। क्लियर? सुंदा माता का मंदिर कहाँ पे है फ्रेंड्स? जालोर में है। आगे देखो, बड़ली माता का मंदिर स्थित है। बड़ली माता का मंदिर आकोला चित्तौड़गढ़ में स्थित है। बेड़च नदी के किनारे पे स्थित है। बड़ली माता का मंदिर आकोला चित्तौड़गढ़ में बेड़च नदी के किनारे पे स्थित है। दो तिबारियों से अगर बच्चे को निकाला जाए तो बच्चे की बीमारी दूर हो जाती है। तो बड़ली माता का मंदिर आकोला चित्तौड़गढ़ में स्थित है, बेड़च नदी के किनारे पे स्थित है और यहाँ पे दो तिबारियां हैं। अगर उन तिबारियों से आपने बच्चे को निकाल दिया तो बच्चे की बीमारी दूर हो जाती है। खीमल माता, खीमल माता भीनमाल जालोर में है। खीमल माता का मंदिर भीनमाल जालोर में है और यह भीनमाल क्षेत्र की आदि देवी कहलाती है। खीमल माता भीनमाल क्षेत्र की आदि देवी कहलाती है। चौथ माता का मंदिर सवाई माधोपुर में है। चौथ माता का मंदिर कहाँ पे? सवाई माधोपुर में। कंजर समाज की यह कुल देवी है। कौन से? कंजर समाज की यह कुल देवी है। सुहाग की रक्षा हेतु कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को उपवास रखते हैं। सुहाग की रक्षा हेतु जो महिलाएं हैं वो कार्तिक शुक्ल कृष्ण, कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को जो है उपवास रखते हैं। क्लियर? चौथ माता का मंदिर कहाँ पे? सवाई माधोपुर में, और एक कंजर समाज की कुल देवी है। क्लियर है दोस्तों?
अष्टभुजा प्रतिमा किस देवी की है? तो शीला देवी की जो प्रतिमा है वो अष्टभुजा प्रतिमा है। यह आमेर जयपुर में स्थित है और यह जयपुर के कछवाहा वंश की इष्ट देवी है। जो यह शीला देवी है, यह मंदिर जो है आमेर दुर्ग में स्थित है और यह जयपुर के कछवाहा वंश की इष्ट देवी है। फ्रेंड्स, महाराजा मान सिंह ने क्या किया, बंगाल विजय के पश्चात केदार को हराकर यहाँ लेकर आए थे। जो बंगाल विजय किया था और वहां पे इन्होंने केदार को हराकर महाराजा मान सिंह प्रथम ने यहाँ पे ये मंदिर स्थापित किया, शीला देवी का मंदिर जो कि आमेर दुर्ग में स्थापित किया था। क्लियर? तो ये अष्टभुजा प्रतिमा है शीला देवी की और ये जयपुर के कछवाहा वंश की इष्ट देवी है। जयपुर के संस्थापक कौन है? कच-, दूल्हे राय संस-, दूल्हे राय जो है वो जयपुर के संस्थापक हैं। किस लोक देवी की खंडित प्रतिमा की पूजा की जाती है? वेरी वेरी important questions. तो जो शीतला माता है, सील की डूंगरी चाकसू जयपुर के अंदर इसका मन, इनका मंदिर है। इनकी खंडित प्रतिमा की पूजा की जाती है। शीतला माता सील की डूंगरी चाकसू, चाकसू जयपुर में इनका मंदिर है और जो शीतला माता की खंडित प्रतिमा की पूजा की जाती है। शीतला माता के, अ, जो, अ, जब मेला होता है उस दिन सब लोग बासोड़ा खाना खाते हैं, मतलब उस दिन घर में चूल्हा नहीं जलता है, पहले एक दिन खाना बनता है और उस दिन पहले भगवान को भोग चढ़ाने के बाद में खाना ग्रहण किया जाता है। शीतला माता को चेचक निवारक देवी और बच्चों की संरक्षिका भी कहा जाता है और इनका मेला चैत्र कृष्ण अष्टमी को भरा जाता है। जो शीतला, शीतला माता है इनको चेचक निवारक, अ, देवी और जो है बच्चों की संरक्षिका भी कहा जाता है। फ्रेंड्स क्लियर? तो जो ये क-, अ, अ, देवी है शीतला माता, इनकी खंडित प्रतिमा की पूजा की जाती है दोस्तों। इनका पुजारी जो है वो कुम्हार होता है, ठीक है। और इनका जो सवारी है वो है गधा, गधों, अ, गधे पर सवार थी माता, ठीक है। और सील जी डूंगरी चाकसू के अंदर, चाकसू जयपुर के अंदर इनका मंदिर है। चेचक निवारक देवी और बच्चों की संरक्षिका भी कहा जाता है। क्लियर है दोस्तों? तो एक बार हम रिव्यू कर लेते हैं। बड़ली माता का मंदिर आकोला चित्तौड़गढ़ में स्थित है, बेड़च नदी के किनारे पे स्थित है। दो तिबारियों के मध्य से अगर आप बच्चे को निकाल दोगे तो बच्चे की बीमारी ठीक हो जाती है। खीमल माता, खीमल माता का मंदिर भीनमाल जालोर में है और भीनमाल क्षेत्र में आदि देवी के नाम से प्रसिद्ध है। भीनमाल क्षेत्र की आदि देवी कहलाती है। चौथ माता का मंदिर सवाई माधोपुर में है। यह कंजर जाति की कुल देवी है। सुहाग की रक्षा हेतु महिलाएं कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को उपवास रखते हैं। अष्टभुजा प्रतिमा किस देवी की है? तो शीला देवी की, जो कि आमेर के अंदर मंदिर स्थित है, इनकी अष्टभुज प्रतिमा है और यह जयपुर के कछवाहा वंश की इष्ट देवी है। महाराजा मान सिंह ने बंगाल विजय के बाद केदार से विजयी होकर यह मूर्ति यहाँ पे आमेर में स्थापित किया था। किस देवी की खंडित प्रतिमा की पूजा की जाती है? शीतला माता की खंडित प्रतिमा की पूजा की जाती है। शीतला माता का मंदिर सील की डुंगरी चाकसू जयपुर में स्थित है। मेला चैत्र कृष्ण अष्टमी को भरा जाता है। चेचक निवारक देवी और बच्चों की संरक्षिका भी कहा जाता है। चलो आगे चलते हैं फ्रेंड्स, एकदम क्लियर हो रहा होगा, कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा, आपको एकदम क्लियर इसी वीडियो के दौरान मैं करा दूंगा। सीकर के चौहानों की कुल देवी, तो जीण माता रेवासा सीकर जो है, जीन माता जो है वो सीकर के चौहानों की कुल देवी है और जीन माता का मंदिर रेवासा सीकर में स्थित है। मंदिर जो है वो हर्ष की पहाड़ी सीकर में है। हर्ष की पहाड़ी सीकर के अंदर जो जीन माता का मंदिर है, यह सीकर के चौहानों की कुल देवी है। और मेला नवरात्रों में चैत्र और आश्विन दोनों नवरात्रों में ही भरा जाता है। ढाई प्याला जो है मदिरा चढ़ाई जाती है इस देवी को। जो जीन माता है यहाँ पे ढाई प्याला मदिरा चढ़ाई जाती है। सबसे लंबा लोकगीत जो है वो जीन माता का है, चिरंजा। कौन सा लोकगीत है? चिरंजा लोकगीत, ठीक है। जीन माता का मंदिर कहाँ पे है? रेवासा सीकर में है। इन्हें मधुमक्खियों वाली देवी भी कहते हैं। क्लियर? तो देखो मैंने एक ही क्वेश्चंस में आपको बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करा दिए हैं दोस्तों। मेरा क्वेश्चन था कि सीकर के चौहानों की कुल देवी कौन है? तो वो है जीन माता रेवासा सीकर। और जीन माता का मंदिर हर्ष की पहाड़ी सीकर में स्थित है। पहली बात क्लियर हो गई। दूसरा हम बात कर रहे हैं कि मेला, तो मेला नवरात्रों में चैत्र और आश्विन दोनों नवरात्रों में जीन माता का मेला भरा जाता है। सबसे लंबा लोकगीत जो है वो जीन माता का ही है, ठीक है। और यहाँ पे ढाई प्याला मदिरा भी चढ़ाई जाती है। लोकगीत का नाम है चिरंजा, यह सबसे लंबा लोकगीत है और इन्हें मधुमक्खियों वाली देवी भी कहा जाता है।
ठीक है, मधुमक्खियों वाली देवी भी कहते हैं। आगे चलें, चामुंडा माता का मंदिर। चामुंडा माता का मंदिर जोधपुर में स्थित है। कहाँ पे है चामुंडा माता का मंदिर? कहाँ स्थित है? तो आप बोलोगे जोधपुर में स्थित है। सितंबर 2008 में भगदड़ मचने से यहाँ पे 300 लोगों की मृत्यु हो गई थी। और जो ये चामुंडा माता है, प्रतिहारों का इंद्रवंश जो है, इंद्रवंश की यह कुल देवी है। चामुंडा माता का मंदिर कहाँ पे स्थित है? चामुंडा माता का मंदिर जोधपुर में स्थित है। सितंबर 2008 में भगदड़ मचने से यहाँ पे 300 लोगों की मृत्यु हो गई थी। प्रतिहारों का जो इंद्रवंश है उनकी यह कुल देवी है चामुंडा माता। डाकुओं का इष्ट देवी, डाकुओं की इष्ट देवी कौन? जोगनिया माता जो है भीलवाड़ा में, यह डाकुओं की इष्ट देवी है। डाकुओं की इष्ट देवी कौन? जोगनिया माता भीलवाड़ा में, यह डाकुओं की इष्ट देवी है। और अगर यहाँ पे मनोकामना पूर्ण हो जाते हैं तो यहाँ पे मुर्गे छोड़े जाते हैं। मनोकामना पूर्ण होने पर मुर्गे छोड़े जाते हैं। डाकुओं की इष्ट देवी जोगनिया माता जो है भीलवाड़ा में, वो डाकुओं की इष्ट देवी है। राजा धुंध की कुल देवी कौन है? धनोप माता जो है भीलवाड़ा में, ये राजा धुंध की कुल देवी थी। राजा धुंध की कुल देवी धनोप माता। और मेला चैत्र मास में भरा जाता है। क्लियर? आगे देखो, मनसा देवी का प्राचीन मंदिर। तो मनसा देवी का प्राचीन मंदिर आमेर जयपुर में है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। मनसा देवी का प्राचीन मंदिर आमेर जयपुर में है। ठीक है, एक बार हम इसका रिव्यू कर लेते हैं। सीकर के चौहानों की कुल देवी कौन है? जीर्ण माता जो है रेवासा सीकर, वो सीकर के चौहानों की कुल देवी है। मंदिर हर्ष की पहाड़ी पर मंदिर स्थित है। मेला चैत्र और आश्विन नवरात्रों में भरा जाता है। ढाई प्याला मदिरा चढ़ाया जाता है। सबसे लंबा लोकगीत चिरंजा लोकगीत जो है वो जीन माता का ही है और इन्हें मधुमक्खियों वाली देवी भी, देवी भी कहा जाता है। क्लियर? आगे देखो, चामुंडा माता का मंदिर जोधपुर में है। 2008 सितंबर में भगदड़ मचने से यहाँ पे 300 लोगों की मृत्यु हो गई थी। प्रतिहार के इंद्र वंश की यह कुल देवी है। क्लियर?
डाकुओं की कुल देवी कौन? जोगनिया माता जो है वो डाकुओं की कुल देवी है। भीलवाड़ा में मंदिर स्थित है और मनोकामना पूर्ण होने पर यहाँ पे मुर्गे छोड़े जाते हैं। राजा धुंध की कुल देवी धनोप माता जो है वो राजा धुंध की कुल देवी है। मेला चैत्र मास में भरा जाता है। मनसा देवी का प्राचीन मंदिर आमेर जयपुर में है। मनसा देवी का प्राचीन मंदिर आमेर जयपुर में स्थित है और मनसा देवी का मंदिर खेतड़ी झुंझुनू में है। खेतड़ी झुंझुनू को ताम्र नगरी कहा जाता है। मनसा देवी का मंदिर कहाँ पे? खेतड़ी झुंझुनू में। खेतड़ी झुंझुनू जो है इसको ताम्र नगरी कहा जाता है। झुंझुनू जिला राजस्थान का तांबा जिला कहा जाता है और तांबा जिला में तांबा उत्पादन में राजस्थान प्रथम स्थान पर है फ्रेंड्स। मनसा देवी जो है शेखावटी की कुल देवी है और मेला नवरात्रों में भरा जाता है। मनसा देवी का मंदिर खेतड़ी झुंझुनू में है। खेतड़ी झुंझुनू को ताम्र नगरी के नाम से जाना जाता है और यह शेखावटी की कुल देवी है। मेला नवरात्रों में भरा जाता है दोस्तों। क्लियर? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की देवी किसे कहते हैं? सुगाली माता को अठारह सौ सत्तावन के क्रांति, क्रांति की देवी कहा जाता है। ठाकुर कुशाल सिंह व अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की देवी सुगाली माता है। यह दस सिर व चौपन हाथों वाली देवी भी कहलाती है और यह चंपावतों की कुल देवी है। देखो फ्रेंड्स, ये आपको ध्यान रखना बेहद जरूरी है कि कौन सी लोक देवी किस संप्रदाय की यह कुल देवी होती है। तो अठारह सौ सत्तावन क्रांति की देवी कौन है? सुगाली देवी जो है वो अठारह सौ सत्तावन की देवी है और यह ठाकुर कुशाल सिंह और अठारह सौ सत्तावन की देवी है। ठीक है, यह दस सिर व चौपन हाथों वाली देवी कहलाती है और यह चंपावतों की कुल देवी है। क्लियर? राजसमंद झील की नींव किस लोक देवी ने रखी थी? तो जो घेवर माता है, घेवर माता ने, घेवर माता ने राजसमंद झील की नींव रखी थी। घेवर माता का मंदिर राजसमंद झील में स्थित है। हाथ में जलती हुई ज्वाला लेकर यह सती हो गई थी। कौन? घेवर माता हाथ में जलती हुई ज्वाला, ज्वाला लेकर सती हो गई थी। भो, भोपा जाति की कुल देवी कौन है? वीरा तारा माता चौहटन बाड़मेर में जो है वो वो भोपो भोपा जाति की कुल देवी होती है। कौन? वीरा तारा माता चौहटन बाड़मेर में इनका मंदिर है। वाकल माता भी कहते हैं इन्हें, वाकल माता भी कहते हैं। और मेला वर्ष में तीन बार भरा जाता है, चैत्र, भाद्रपद, माघ शुक्ल चतुर्थी को भरा जाता है।
मेला जो है वर्ष में 3 बार चैत्र, भाद्रपद और माघ शुक्ल चतुर-, चतुर्दशी को भरा जाता है। क्लियर? देखो अब एक बार रिव्यू कर लेते हैं। मनसा देवी का मंदिर खेतड़ी झुंझुनू में, खेतड़ी झुंझुनू को ताम्र नगरी भी कहा जाता है। और मनसा देवी का प्राचीन मंदिर आमेर जयपुर में स्थित है। मनसा देवी शेखावटों की, शेखावटी की कुल देवी है। मेला नवरात्रों में भरा जाता है। क्लियर? आगे देखो, 1857 की देवी कौन? सुगाली माता जो है वो 1857 की कुल देवी है। ठाकुर कुशाल सिंह वह 1857 की क्रांति की देवी है। 10 सिर व 54 हाथों वाली देवी है। चंपावतों की यह कुल देवी है। राजसमंद झील की नींव घेवर माता ने रखी थी। घेवर माता का मंदिर राजसमंद झील में स्थित है। घेवर माता हाथ में ज्वाला लेकर जो है सती हुई थी। भोपा जाति की कुल देवी वीरा तारा माता चौहटन बाड़मेर में स्थित है। इन्हें वाकल माता के नाम से भी जाना जाता है। मेला वर्ष में 3 बार चैत्र, भाद्रपद और माघ, चैत्र, भाद्रपद और माघ शुक्ल चतुर्दशी को मेला भरा जाता है। क्लियर? आगे देखो, मेवाड़ के गुहिल व सिसोदिया वंश की कुल देवी कौन? बाण माता। बाण माता का मंदिर नागदा उदयपुर में। बाण माता जो है मेवाड़ के गुहिल व सिसोदिया वंश की कुल देवी है। चित्तौड़ में भी बाण माता का मंदिर स्थित है। चित्तौड़गढ़ में भी आपको बाण माता का मंदिर देखने को मिलेगा। ये जो प्रतिमा है वो गुजरात से लाई गई थी। महमूद खिलजी ने लकड़ियां भरकर आग लगा दी थी। ठीक है, महमूद खिलजी ने क्या किया था? लकड़ियां भरकर जो ये बाण माता का मंदिर है यहाँ पे आग लगा दिया था। तो देखो बहुत सिंपल याद हो गया होगा आपको। अब मेवाड़ के गुहिल व सिसोदिया वंश की कुल देवी कौन? बाण माता। बाण माता का मंदिर कहाँ पे? नागदा उदयपुर में। और चित्तौड़गढ़ में भी बाण माता का मंदिर है। प्रतिमा कहाँ से लाई गई? गुजरात से लाई गई। और जो महमूद खिलजी थे दोस्तों, महमूद खिलजी ने यहाँ पे लकड़ियां भरकर आग लगा दी थी। देवी की देवयानी व सब तीर्थों की नानी कहा जाता है। किसको? शाकंभरी माता को, जो कि सांभर जयपुर में स्थित है। इन्हें देवी की देवयानी और सब तीर्थों की नानी कहा जाता है। यह चौहान वंश की कुल देवी है और यह दुर्गा माता का दूसरा रूप भी है।
देवी की देवयानी या सब तीर्थों की नानी किसे? शाकंभरी माता को कहा जाता है। शाकंभरी माता का मंदिर सांभर जयपुर में स्थित है और यह चौहानों की, चौहान वंश की यह कुल देवी और इसे दुर्गा माता का दूसरा रूप भी कहा जाता है। खंडेल वालों की कुल देवी कौन है? सकराय माता जो है वो खंडेल वालों की कुल देवी है। उदयपुर वाटी झुंझुनू में मंदिर स्थित है और सक्र तीर्थ भी कहते हैं। खंडेल वालों की कुल देवी कौन? सकराय माता जो है उदयपुर वाटी झुंझुनू में स्थित है। यह खंडेल वालों की कुल देवी है। ठीक है, आगे देखो, झुंझुनू के अग्रवालों की कुल देवी कौन? रानी सती जो है इनका मंदिर झुंझुनू में स्थित है। इन, इन्हें जो है अग्रवालों की, झुंझुनू के अग्रवालों की यह कुल देवी है। रानी सती का बचपन का नाम नारायणी बाई था। क्या था? नारायणी बाई। और मेला भाद्रपद अमावस्या को भरा जाता है। मेला जो है वो भाद्रपद अमावस्या को भरा जाता है दोस्तों। तो एक बार रिव्यू कर लेते हैं। गुहिल, मेवाड़ के गुहिल वंश व सिसोदिया वंश की कुल देवी बाण माता, इनका मंदिर नागदा उदयपुर में स्थित है और चित्तौड़गढ़ में भी स्थित है। महमूद खिलजी ने लकड़ियां भरकर आग लगाकर इस मंदिर में आग लगा दिया था। देवी की देवयानी व सब तीर्थों की नानी शाकंभरी माता सांभर जयपुर, सांभर जयपुर में स्थित है। चौहान वंश की यह कुल देवी है और दुर्गा माता का यह दूसरा रूप है। खंडेल वालों की कुल देवी कौन? सकराय माता जो है वो खंडेल वालों की कुल देवी और इनका मंदिर उदयपुर वाटी झुंझुनू में स्थित है। सक्र तीर्थ भी कहते हैं। झुंझुनू के अग्रवालों की कुल देवी रानी सती जो है वो झुंझुनू के अग्रवालों की कुल देवी है। रानी सती का बचपन का नाम नारायणी बाई था और मेला भाद्रपद अमावस्या को भरा जाता है। देखो फ्रेंड्स, मेरा एक ही टारगेट है कि मैं आपको ऐसा कंटेंट प्रोवाइड करा पाऊं कि मैं आपको ये एग्जाम क्लियर करवा दूं। मेरा और कोई भी इंटरेस्ट नहीं है फ्रेंड्स। मैं चाहता हूं आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट फ्री में प्रोवाइड करा पाऊं। अब अभी मैं देख रहा हूं कि जितने भी बड़े यूट्यूबर्स थे जिनके पास बहुत सारे टीचर हैं जो बहुत सारी क्लासें लगाते हैं, लेकिन अब उन्होंने पेड क्लासें कर दी है। इससे क्या होता है, एक स्टूडेंट पर बहुत ज़्यादा भार पड़ने लगा है। अभी वैसे ही लॉकडाउन है, सबके घरों की जो आर्थिक स्थिति है वो इतनी अच्छी नहीं है जो कि पहले लॉकडाउन से पहले थी। तो मेरा यही टारगेट है कि मैं आपको इतना अच्छा पढ़ाऊं कि आपको कहीं कोई कोचिंग, कहीं कोई और चैनल पर जाना ही ना पड़े। मेरा एक ही टारगेट है, अगर आप आ गए, मेरे साथ जुड़ गए हो क्लास को अटेंड कर लिया है तो आपको इसी क्लास में मैं सारी चीजें याद करवा दूं। नाइयों की कुल देवी कौन? नारायणी देवी अलवर जो है नार, न, जो है नाइयों की कुल देवी है और यह मीनाओं की आराध्य देवी है। ठीक है, किसकी? नाइयों की तो यह कुल देवी है और यह मीनाओं की आराध्य देवी है। मंदिर रायगढ़ तहसील में बड़वा डुंगरी की पहाड़ी पर स्थित है। रायगढ़ तहसील में बड़वा डुंगरी की पहाड़ी पर स्थित है। आय माता का मंदिर बिलाड़ा जोधपुर में स्थित है। आई माता का मंदिर कहाँ पे फ्रेंड्स? बिलाड़ा जोधपुर में स्थित है। यह रामदेव जी की शिष्या थी। बचपन का नाम है जीजाबाई। आई माता का मंदिर बिलाड़ा जोधपुर में, यह रामदेव जी की शिष्या थी। बचपन का नाम क्या है? जीजाबाई है। सीखी जाति की यह कुल देवी है। सीखी जाति की आई माता कुल देवी है। थारों की वैष्णो, थार की वैष्णो देवी किसे कहते हैं? बहुत ही सिंपल है। तनोट माता जैसलमेर थार की वैष्णो देवी कहलाती है। सैनिकों की देवी और रुमाली, रुमालों की देवी भी कहलाती है फ्रेंड्स। लकवे से ग्रसित व्यक्ति का इलाज कौन सी लोक देवी करती है? तो आवरी माता जो है निकुंभ चित्तौड़गढ़ में मंदिर स्थित है। यह लकवे से ग्रसित व्यक्ति का इलाज करती है। कौन? आवरी माता। माता के अग्रभाग की पूजा न होकर पीठ की पूजा ब्राह्मणी माता सोरसेन बारा में स्थित है। इनकी पीठ की पूजा की जाती है। माघ शुक्ल सप्तमी में गधों का मेला भरता है। यहाँ माघ शुक्ल सप्तमी में किसका? गधों का मेला भरता है। कोटा के शासकों की कुल देवी बड़ाना माता जो है वो कोटा के शासकों की कुल देवी है। तांत्रिक विद्या से यहाँ पे इलाज किया जाता है। तो कोटा के शासकों की कुल देवी कौन? बड़ाना माता जो है वो कोटा के शासकों की कुल देवी है फ्रेंड्स। क्लियर? एक बार हम इसका रिव्यू कर लेते हैं। नाइयों की कुल देवी नारायणी देवी जो है वो नाइयों की कुल देवी है और यह मीनाओं की आराध्य देवी है। मंदिर रायगढ़ तहसील में बड़वा डूंगरी की पहाड़ी अलवर में स्थित है। आई माता का मंदिर बिलाड़ा जोधपुर में स्थित है। यह रामदेव जी की शिष्या थी। बचपन का नाम इनका जीजाबाई था और यह सिखी जाति की कुल देवी है। थार की वैष्णो देवी कौन? तनोट माता जो कि जैसलमेर में है, यह थार की वैष्णो देवी कहलाती है। उपनाम क्या क्या है? सैनिकों की देवी और रुमाली देवी भी कहा जाता है। लकवे से ग्रसित व्यक्ति का इलाज कौन सी लोक देवी करती है? तो आप बोलोगे आवरी माता जो निकुंभ चित्तौड़गढ़ में मंदिर स्थापित किया गया है।
ऐसी कौन सी लोक देवी है जिनकी अग्रभाग की पूजा ना करके पीठ की पूजा की जाती है? तो आप बोलोगे ब्राह्मणी माता, जो सोरसेन बारा में स्थित है। माघ शुक्ल सप्तमी में यहाँ पे गधों का मेला लगता है। कोटा के शासकों की कुल देवी बढ़ाना माता जो है कोटा के शासकों की कुल देवी है और तांत्रिक विद्या से यहाँ पे इलाज किया जाता है। क्लियर है दोस्तों? आगे चलो। खंगारोत शासकों की कुल देवी कौन? ज्वाला माता जो है वो खंगारोत शासकों की कुल देवी है। जालपा देवी के नाम से भी प्रसिद्ध है। जोबनेर जयपुर में इनका मंदिर है और मेला नवरात्रों में भरा जाता है। खंगारोत शासकों की कुल देवी ज्वाला माता जालपा देवी के नाम से भी प्रसिद्ध है और इनका मंदिर जोबनेर जयपुर में स्थित है और जो है ज्वाला माता का जो मेला वो नवरात्रों में भरता है। जालोर के चौहान शासकों की कुल देवी कौन? आशापुरा माता जो है वो जालोर के चौहान शासकों की कुल देवी है। जालोर के चौहान शासकों की कुल देवी कौन है? आशापुरा माता जालोर के चौहानों की कुल देवी है। मोदरा या जा, मोदरा जालोर, ठीक है। माता मंदिर कहाँ पे है? मोदरा जालोर में मंदिर है। इन्हें बड़े उदर वाली देवी भी कहा जाता है। बड़े उदर वाली देवी, आशा पूर्ण करने वाली देवी और महोदरी देवी भी कहते हैं। जालोर के चौहान शासकों की कुल देवी कौन है? आशापुरा माता। इनका मंदिर मोदरा जालोर में स्थित है। इन्हें बड़े उदर वाली देवी, महोदरी और आशा पूर्ण करने वाली देवी भी कहते हैं। मनो मेहरानगढ़ दुर्ग की नींव किस लोक देवी ने रखी थी? तो करणी माता ने मेहरानगढ़ दुर्ग की नींव रखी थी। मेहरानगढ़ जो दुर्ग है वो चिड़ियाटुक पहाड़ी पर स्थित है। करणी माता का मेला नवरात्रों में चैत्र और आश्विन दोनों नवरात्रों में भरा जाता है। करणी माता का बचपन का नाम रिद्धि बाई था। राव बीका ने इन्हीं के आशीर्वाद से राठौड़ वंश की स्थापना बीकानेर में की थी। यह चारणों की कुल देवी है। करणी माता की का मृत्यु घिनौरी की तलाई में हुआ था और इन्हें सफेद चील का अवतार माना जाता है। और जो करणी माता का मंदिर देशनोक बीकानेर में स्थित है। फ्रेंड्स क्लियर? तो एक बार हम इसका रिव्यू कर लेते हैं। खंगारोत शासकों की कुल देवी ज्वाला माता जो है वो खंगारोत शासकों की कुल देवी है। जालपा देवी के नाम से भी जाना जाता है। जोबनेर जयपुर में जो है मंदिर स्थापित है और मेला नवरात्रों में भरा जाता है। जालोर के चौहान शासकों की कुल देवी आशापुरा माता जो है वो जालोर के चौहानों की कुल देवी है। इनके अन्य नाम बड़े उदर वाली देवी, महोदरी और आशा पूर्ण करने वाली देवी भी कहते हैं। मेहरानगढ़ दुर्ग की नींव किसने रखी थी? करणी माता ने मेहरानगढ़ दुर्ग की नींव चिड़ियाटुक पहाड़ी पर रखी थी। मेला करणी माता का मेला चैत्र और आश्विन नवरात्रों में आता है। बचपन का नाम क्या था? रिद्धि बाई के नाम से जाना जाता था। राव बीका ने इन्हीं के आशीर्वाद से जांगल प्रदेश यानी बीकानेर में राठौड़ वंश की स्थापना की थी। यह चारणों की कुल देवी है। मृत्यु घिनोरी की तलाई में मृत्यु हुआ था और यह सफेद चील का अवतार माना जाता है। तो पार्ट टू में इतना ही है दोस्तों। एक बार हम इसका पूरा रिव्यू कर लेते हैं जिससे चीजें हमें और अच्छे से याद हो जाए। ठीक है, चलो। पहला था दजिया कृषि किसे कहते हैं? भील जनजाति द्वारा मैदानी भागों में जो कृषि की जाती है उसे दजिया कृषि कहते हैं। भीलों के किस नृत्य को खेल नृत्य कहते हैं? नेजा नृत्य जो है भीलों के, इसे खेल नृत्य भी कहते हैं। बांसवाड़ा का मानगढ़ भील संप्रदाय के लिए प्रसिद्ध है। भीलों द्वारा विवाह के अवसर पर किया जाने वाला नृत्य हाथी मना नृत्य है। दक्षिण राजस्थान में भील जनजाति का कौन सा नृत्य नाटक में के रूप में किया जाता है? तो वो है गवरी नृत्य। वर्षा के देवता कौन है? मामा देव जी जो हैं वो वर्षा के देवता हैं और इनके काष्ठ के तोरण की पूजा की जाती है और भैंसों की कुर्बानी दी जाती है। मल्लीनाथ जी का मंदिर कहाँ पे? तिलवाड़ा बाड़मेर में मल्लीनाथ जी का मंदिर स्थापित है। यह राजस्थान का सबसे प्राचीन पशु मेला भरा जाता है। बाबा हरिराम जी का मंदिर झोड़रा नागौर के अंदर बाबा हरिराम जी का मंदिर है। मेला भाद्रपद शुक्ल पंचमी को भरा जाता है। घोड़ों का तीर्थ स्थल आलम जी का जो धोरा है यह घोड़ों का तीर्थ स्थल कहलाता है। मेला भाद्रपद शुक्ल द्वितीया और माघ शुक्ल द्वितीया को भरा जाता है गुढ़ा मनाली बाड़मेर में। करौली के मीनाओं की आराध्य देवी केला देवी जो कि करौली में है। गीत लांगुरिया गीत गाया जाता है इनकी आराधना में। यह करौली के यादव वंश की कुल देवी है और करौली के मीनाओं की आराध्य देवी है। मेला चैत्र कृष्ण अष्टमी को भरा जाता है।
मंदिर काली सील नदी के किनारे पे स्थित है। करणी माता का जन्म कहाँ पे हुआ था? जोधपुर के सुआप गांव में हुआ था। इनको चूहों वाली देवी और चारणों की कुल देवी और बीकानेर के राठौड़ों की आराध्य देवी है। मंदिर इनका देशनोक बीकानेर में स्थित है। किस देवी के ऊपरी हिस्से में 5 प्रतिमा है? शीला देवी आमेर में जो है इनके ऊपरी हिस्से में 5 प्रतिमा है। सुंधा माता का मंदिर जालोर में स्थित है। बड़ली माता का मंदिर आकोला चित्तौड़गढ़ में स्थित है। बेड़च नदी के किनारे स्थित है। दो तिवारियों में से बच्चे को निकालने पे बीमारी ठीक हो जाती है। खीमल माता, खीमल माता का मंदिर भीनमाल जालोर में स्थित है। भीनमाल क्षेत्र की यह आदि देवी कहलाती है। चौथ माता का मंदिर सवाई माधोपुर है, सवाई माधोपुर में है। चौथ माता कंजर समाज की कुल देवी है और महिलाएं अपने सुहाग की रक्षा हेतु क्या करती है? कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को जो है उपवास रखती है। अष्टभुजा प्रतिमा किस देवी की है? शीला देवी आमेर में जो है इनकी अष्टभुज प्रतिमा है। यह जयपुर के कछवाहा वंश की इष्ट देवी है। महाराजा मान सिंह ने बंगाल विजय में केदार को हराकर यहाँ मूर्ति लेकर आए थे। किस लोक देवी की खंडित प्रतिमा की पूजा की जाती है? तो शीतला माता जो है इनकी खंडित प्रतिमा की पूजा की जाती है। सील की डूंगरी चाकसू जयपुर में इनका मंदिर स्थित है। इन्हें चेचक निवारक देवी और बच्चों की संरक्षिका व चेत, अ, कहा जाता है और मेला चैत्र कृष्ण अष्टमी को मेला भरा जाता है। शीतला माता का पुजारी कुम्हार जाति का होता है और इनका वाहन गधा है। ठीक है, और इस दिन सभी लोग बांसोड़ा खाना खाते हैं, यानी बासी खाना खाते हैं। सीकर के चौहानों की कुल देवी जीन माता रेवासा सीकर है। मंदिर हर्ष की पहाड़ी पर स्थित है। मेला नवरात्र चैत्र और आश्विन दोनों नवरात्रा में भरा जाता है। ढाई प्याला मदिरा चढ़ाई जाती है। सबसे लंबा लोकगीत चिरंजा लोकगीत जो कि जीन माता का ही है और इन्हें मधुमक्खियों वाली देवी भी कहते हैं दोस्तों।
चामुंडा माता का मंदिर कहाँ स्थित है? तो चामुंडा माता का मंदिर जोधपुर में स्थित है। सितंबर 2008 में यहाँ पे भगदड़ मचने से क्या हुआ था? यहाँ पे 300 लोगों की मृत्यु हो गई थी। और प्रतिहारों का जो इंद्र वंश की यह कुल देवी है। डाकुओं की इष्ट देवी जोगनिया माता जो है भीलवाड़ा में, यह डाकुओं की इष्ट देवी है। ये मनोकामना पूर्ण होने पर यहाँ पे मुर्गे छोड़े जाते हैं। राजा धुंध की कुल देवी धनोप माता जो है वह राजा धुंध की जो है कुल देवी है। मेला चैत्र मास में भरा जाता है। मनसा देवी का प्राचीन मंदिर अगर आपसे पूछा जाए तो आप बोलेंगे आमेर जयपुर में स्थित है। और अभी नया मंदिर जो है खेतड़ी झुंझुनू में स्थित है। खेतड़ी झुंझुनू को ताम्र नगरी कहा जाता है या और झुंझुनू जिला पूरा ही तांबा जिला कहा जाता है। राजस्थान तांबा उत्पादन में प्रथम स्थान पर है। शेखावटी की यह कुल देवी है और मेला नवरात्रों में भरा जाता है मनसा देवी, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की देवी किसे कहते हैं? सुगाली माता को अठारह सौ सत्तावन की देवी व ठाकुर कुशाल सिंह की देवी कहा जाता है। दस सिर व चौपन हाथों वाली देवी है दोस्तों, ठीक है। और चंपावतों की यह कुल देवी है। राजसमंद झील की नींव घेवर माता ने रखी थी। घेवर माता का मंदिर राजसमंद झील में स्थित है। हाथ में जलती हुई ज्वाला लेकर यह सती हुई थी। भोपाल जाति की कुल देवी बीरा तारा माता चौहटन बाड़मेर में स्थित है। इन्हें वाकल माता भी कहते हैं। मेला वर्ष में तीन बार चैत्र, भाद्रपद, माघ शुक्ल चतुर्दशी को भरा जाता है। मेवाड़ के गुहिल वंश व सिसोदिया वंश की कुल देवी बाण माता नागदा उदयपुर में स्थित है। चित्तौड़गढ़ में भी बाण माता का मंदिर है। प्रतिमा गुजरात से लाई गई है और महमूद खिलजी ने आग भरकर, लकड़ियां भरकर यहाँ पे आग लगा दी थी। देवी की देवयानी व सब तीर्थों की नानी शाकंभरी माता सांभर जयपुर में है, इनको कहा जाता है। यह चौहान वंश की कुल देवी भी है और इन्हें दुर्गा माता का दूसरा रूप भी कहा जाता है दोस्तों। खंडेल वालों की कुल देवी सकराय माता जो है, इन्हें खंडेल वालों की कुल देवी उदयपुर वाटी झुंझुनू में स्थित है। शक्र तीर्थ भी कहते हैं। झुंझुनू के अग्रवालों की कुल देवी कौन? रानी सती को झुंझुनू के अग्रवालों की कुल देवी कहा जाता है। इनका बचपन का नाम नारायणी बाई। मेला भाद्रपद अमावस्या को भरा जाता है।
नाइयों की कुल देवी नारायणी देवी, मीनाओं की आराध्य देवी नारायणी देवी। मंदिर रायगढ़ तहसील में बड़वा डुंगरी की पहाड़ी पर अलवर में स्थित है। आई माता का मंदिर बिलाड़ा जोधपुर में। यह रामदेव जी की शिष्या थी और बचपन का नाम इनका जीजाबाई था। सीखी जाति की यह कुल देवी है आई माता। थार की वैष्णो देवी कौन है? तन्नोट माता है। इसे सैनिकों की देवी और रुमाली देवी भी कहा जाता है। ठीक है, लकवे से ग्रसित व्यक्ति का इलाज कौन सी लोक देवी करती है? आवरी माता जो है वो लकवे से ग्रसित व्यक्ति का इलाज करती है। आवरी माता का मंदिर निकुम चित्तौड़गढ़ में स्थित है। माता के अग्रभाग की पूजा ना करके पीठ की पूजा ब्राह्मणी माता की की जाती है। ब्राह्मणी माता का मंदिर सोरसेन बारा में है और माघ शुक्ल सप्तमी में गधों का मेला भरा जाता है। कोटा के शासकों की कुल देवी बढ़ाना माता तांत्रिक विद्या से इलाज किया जाता है। खंगारोत शासकों की कुल देवी कौन? ज्वाला माता जो है वो खंगारोत शासकों की कुल देवी है। इन्हें जालपा देवी के नाम से भी प्रसिद्ध है। जोबनेर जयपुर में इनका मंदिर है और ज्वाला माता का मेला जो कि नवरात्रों में भरा जाता है। जालोर के चौहान शासकों की कुल देवी कौन? आशापुरा माता मोदरा जालोर में स्थित है। यह चौहान जालोर के चौहान शासकों की यह कुल देवी है। बड़े उदर वाली देवी महोदरी या आशा पूर्ण करने वाली देवी भी कहते हैं। मोहन मेहरानगढ़ जो दुर्ग है उसकी नींव किसने रखी थी? तो मेहरानगढ़ जो दुर्ग है चिड़ियाटुक पहाड़ी पर स्थित है। इसकी नींव करणी माता ने रखी थी। करणी माता का मेला चैत्र नवरा, नवरात्रों में, चैत्र और आश्विन दोनों नवरात्रों में भरा जाता है। करणी माता का बचपन का नाम रिद्धि बाई है। राव बीका ने करणी माता के आशीर्वाद से ही जांगल प्रदेश में राठौड़ वंश की स्थापना की थी और यह चारणों की कुल देवी है। करणी माता की मृत्यु घिनेरों की तलाई में हुआ था और यह सफेद चील का अवतार माना जाता है। करणी माता को सफेद चील का अवतार माना जाता है। करणी माता को चूहों वाली देवी भी कहा जाता है और यह चारणों की कुल देवी है। ठीक है, यहाँ पे सफेद चूहे भी देखने को मिलते हैं जिन्हें काबा कहते हैं। कहा जाता है कि अगर आपको सफेद चूहा दिख गया तो आपकी मनोकामना जो है वो पूर्ण हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज के लिए हम क्लोज करते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर लीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सो दैट आपको ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोस मिलते रहेंगे। मैंने मेरा पूरा वीडियो आपको दोस्तों एग्जाम ओरिएंटेड मिलेगा। इस वीडियो को देख के आप किसी भी एग्जाम को क्रैक आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, तो आज के लिए क्लोज करते हैं। Thank you friend, have a nice day, bye bye.